हेलो फ्रेंड्स, आज के हम इस वीडियो में, जैसा कि आप थंबनेल पे देख चुके होंगे, हम insurance के बारे में बात करने वाले हैं। हम यहाँ इस वीडियो में insurance के टाइप्स के बारे में बात करेंगे कि insurance के टाइप्स कितने टाइप्स के हैं और मेन जो उनमें से जो insurance के टाइप्स हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो वैसे तो आपने कई सारे insurance के बारे में सुना होगा, लेकिन हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में थ्री मेन जो insurance हैं उनके बारे में। सबसे पहला है हमारा Life Insurance, सेकंड है Health Insurance, थर्ड है हमारा Car insurance. तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण insurance है, तो इनके बारे में हम कुछ जानकारियाँ देना चाहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा वीडियो पसंद आएगा। सबसे पहले बात करते हैं हम Life Insurance की। Life Insurance क्या है? Life Insurance जो हम पॉलिसी लेते हैं उसे कहते हैं। इसमें क्या होता है, इसे कौन-कौन ले सकता है? इसे हम कोई भी किसी भी उम्र का भी व्यक्ति ले सकता है, बस शर्त बस उसको जो लेस देन सिक्सटी जो उसकी एज होगी वो उसको ले सकते हैं। और जो शुरुआती जन्म जो इंसेंट जो इन्फेंट जो बेबी है वहाँ से लेकर के वहाँ तक का आपका sixty age, less than sixty age तक की जो पॉलिसी है वो आप ले सकते हैं। उसके बाद इसका बेनिफिट क्या होता है? बेनिफिट में इसका देखते हैं हम कि यहाँ अगर कोई भी हमारी जैसे कोई भी अगर दुर्घटना हो जाती है या कुछ भी हो जाता है तो हमें पूरा पैसा मिलता है उसका। एंड अगर हमारी मेच्योरिटी अगर पूरा टर्म्स पूरी हो जाती है तो भी हमें पैसा पूरा मिलता है, तो ये हमें लेना काफ़ी ज़रूरी है। सेकंड बात करते हैं Health Insurance की। Health Insurance में क्या है हमारा, जब भी हमारे हमें कोई परेशानी हो जाती है या कुछ भी कोई बड़ी बीमारी हो जाती है तो Health Insurance का जो पैसा है वो सभी कंपनी के द्वारा खर्च किया जाता है, जो insurance कंपनी है उसके द्वारा खर्च किया जाता है। हमें कोई भी पैसा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं होती है, तो ये हमारे लिए इसलिए बेनिफिट है। तो हमें सभी को Health Insurance लेना चाहिए, क्योंकि हमें इसका पॉलिसी जब हम लेते हैं तो इसका पैसा धीरे धीरे जाता है, लेकिन जब परेशानी आती है तो वहाँ से पूरा पैसा मिल जाता है, तो हमें एहसास नहीं होता है कि हमारा कोई पैसा खर्च हुआ है। अब बात करते हैं लास्ट insurance है हमारा Car insurance. Car insurance जिनके पास भी जो कार रखते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि Car insurance लेने से क्या होता है कि अगर मान लीजिए आपकी कार एक्सीडेंट में अगर कुछ हो जाता है या फिर आपकी कार चोरी हो जाती है या कोई भी और परेशानी हो जाती है, तो उस दौरान क्या होता है कि कंपनी पहले चेक करती है कि वास्तविक तरीके से उसका जो चोरी हुई है या फिर क्या है, वो सारी चीज़ें देखती है। Then उसके बाद कंपनी पूरा पूरा चेक करने के बाद उसके बाद उसका जो वैल्यू होती है उस समय की, उस दौरान की जो वैल्यू होती है उसको देखती है और पूरा पैसा रिफ़ंड कर देती है। तो इस वीडियो में हमने बात की थ्री टाइप्स के इंश्योरेंसेस की। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you very much.